है फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल eduhumsafar, सफ़र सफलता की ओर। आज हम आप लोग के लिए Bihar daroga प्री के लिए जो Gyan bindu GS academy द्वारा पेड कोर्स में जो टेस्ट कराया जाता है उसका टेस्ट नंबर 22 का Discussion लाए हैं। अगर अभी तक आप 1 से 21 तक नहीं देखे हैं तो उसके लिए हम अलग से प्लेलिस्ट बना दिए हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या प्लेलिस्ट बना दिए हैं, वहाँ से देख सकते हैं। एक Bihar daroga स्पेशल टेस्ट चलता है जो हर शनिवार को कराया जाता है, जो Bihar daroga बैच चलता है उसके लिए, तो उसका भी हम Discussion कराते हैं। उसमें भी 21 टेस्ट हो गया, उसका भी प्लेलिस्ट बना दिए हैं Bihar daroga सैटरडे टेस्ट के नाम से, उससे आप देख सकते हैं। एडुटेरिया का जो वॉल्यूम 1 आया है उसका भी टेस्ट Discussion कराते हैं, उसका भी हम अलग से प्लेलिस्ट बना दिए हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को Subscribe कर लीजिएगा ताकि अगले वीडियो का आपको Notification प्राप्त हो। आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, पूर्वी घाट में स्थित पहाड़ियों का क्रम उत्तर से दक्षिण कौन सा है? बताना है इसमें कि पूर्वी घाट में जो पहाड़ी है तो उसका उत्तर से दक्षिण बताना है, उत्तर से दक्षिण का क्रम बताना है। तो इसका क्रम जो हो जाएगा ये बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। ये जावदी है, उसके बाद सेवराय है, तब पंचमालिनी है और सिरुमलाई है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित घटनाओं का सही क्रम से सजाए। इसमें बताना है कि सही क्रम क्या होगा, तो इसमें देख लेते हैं इसका सही क्रम क्या होगा। तो यहाँ दिया गया सविनय अवज्ञा आंदोलन, गांधी इरविन समझौता या इरविन समझौता। गांधी इरविन समझौता है प्रथम गोलमेज सम्मेलन, भगत सिंह को फांसी, बटलर आयोग का गठन और पूना पैक्ट। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, सबसे पहले पूना पैक्ट हुआ था, उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा, 5 1 3 2 4 6, इसका आंसर बी नंबर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संसद के सत्रारंभ होने के बाद राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश कितने समय के भीतर दोनों सदनों द्वारा अनिवार्य रूप से पारित किया जाना चाहिए? ये पारित किया जाना चाहिए 6 सप्ताह के अंदर। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस उद्योग को विकास उद्योग के नाम से भी जाना जाता है? ये जाना जाता है मोटर गाड़ी उद्योग को। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। मोटर गाड़ी उद्योग को विकास उद्योग के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस अधिनियम के अंतर्गत प्रांतीय विषयों को दो उपवर्गों आरक्षित तथा हस्तांतरित में विभाजित किया गया? ये किया गया था भारतीय परिषद अधिनियम 1919 में। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, त्रिपुरी संकट के बाद कांग्रेस के अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो ये चुना गया था राजेंद्र प्रसाद को। इसका आंसर सी हो जाएगा। ये त्रिपुरी संकट हुआ कब था? तो ये संकट हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में, जो कि उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे पहली बार त्रिपुरी में पहली बार कांग्रेस अध्यक्ष के लिए चुनाव हुआ था, जिसमें अध्यक्ष चुने गए थे सुभाष चंद्र बोस, जो कि त्याग पत्र दे दिए थे। तो त्याग पत्र देने के बाद कुछ दिन के लिए जो कार्यकाल बचा हुआ था उसके अध्यक्ष बने थे राजेंद्र प्रसाद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा देश हॉर्न ऑफ अफ्रीका क्षेत्र से स्थित है? बताना है कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन कौन से देश शामिल होता है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा शामिल होता है। तो पहला दिया है सोमालिया, सही है, शामिल है। इरिट्रिया ये भी शामिल है, इथोपिया ये भी शामिल है, जिबूटी ये भी शामिल है। तो इसमें चारों देश शामिल है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन राज्यसभा में विपक्ष के पहले नेता थे? बताना है कि राज्यसभा के पहले विपक्ष के नेता कौन थे। तो ये थे श्यामनंद मिश्रा, एस एन मिश्रा। इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य पर शासन करने वाले शासकों का क्रम है। इसका क्रम हो जाएगा संगम पहले थे, तब सुलुभ थे, तब तुलुभ, तब अरावीडु। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चंदोली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ अवस्थित है? तो ये अवस्थित है महाराष्ट्र में। इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति की सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगा सकता है विधायिका में नहीं लग, रखा जा सकता है। यह प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यह वर्णित है अनुच्छेद 117 में। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बंगाल विभाजन की घोषणा के बाद किसके नेतृत्व में मुसलमानों की एक शिष्टमंडल वायसराय लॉर्ड मिंटो से मिला था? तो ये मिला था आगम खां के नेतृत्व में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला, भारत में इंटरनेट क्रांति के जनक किसे माना जाता है, जिनका हाल ही में निधन हो गया? ये माना जाता है विजयेंद्र कुमार सिंघल को। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। भारत में इंटरनेट क्रांति के जनक माना जाता है विजयेंद्र कुमार सिंघल, जिनका हाल ही में निधन हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सबसे कम वर्षा किस मानसून से होता है? तो भारत में बताना है कि सबसे कम वर्षा किस मानसून से होता है। तो ये होता है शीत ऋतु या उत्तर पश्चिम मानसून से। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने उर्दू में तहजीबुल अखलाक नामक मासिक पत्रिका प्रारंभ किए थे? ये प्रारंभ किए थे सर सैयद अहमद खान ने। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाफलोंग झील किस राज्य में अवस्थित है? बताना है कि हाफलांग झील जो है वो किस राज्य में स्थित है? ये स्थित है असम में। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अपच के इलाज करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार की दवा का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है एंटा एसिड का। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, काष्ठ कोयला बनाने के लिए लकड़ी जलाए जाते हैं। तो ये जलाया जाता है वायु की अनुपस्थिति में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिल्वर धातु प्राप्त की जाती है। बताना है कि सिल्वर धातु जो है वो कैसे प्राप्त की जाती है। ये प्राप्त की जाती है पार्क विधि द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? बताना है कि विश्व फोटोग्राफी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है उन्नीस अगस्त को। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बादलों की दिशा और एवं गति को मापने वाला यंत्र कहलाता है। बताना है कि बादलों को दिशा और गति मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? ये कहा जाता है नेफोस्कोप। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक्स किरणें नहीं दर्शाएगी प्रक्रिया, तो ये नहीं दर्शाएगी विवर्तन को। इसका जो आंसर हो जाएगा बी ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, परवाज मार्केट लिंकेज योजना भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश द्वारा शुरू की गई है? ये शुरू किया गया है जम्मू और कश्मीर के द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्टेट बैंक ने किस शहर में स्टार्टअप के लिए अपनी पहली शाखा शुरू की है? ये शुरू की है बेंगलुरु में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वेगल शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? बताना है कि बेगल जो शब्द है वो किस खेल में प्रयोग किया जाता है? तो ये प्रयोग किया जाता है टेनिस में। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के साथ आयोजित किया गया है? बताना है कि जो युद्ध अभ्यास जो सैन्य अभ्यास है वो भारत और किस देश के बीच किया जाता है? ये किया जाता है भारत और यूएसए के बीच में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, साबिन पुरस्कार किसके संरक्षण के लिए प्रदान किया जाता है? बताना है कि साबिन पुरस्कार जो दिया जाता है उस किसके संरक्षण के लिए दिया जाता है? ये दिया जाता है उभयचर के संरक्षण के लिए। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पीएम नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में ब्लड ड्रग पार्क की आधारशिला रखी गई है? ये रखी गई है हिमाचल प्रदेश में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लेजर एक युक्ति है जिसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है। ये उत्पन्न किया जाता है उद्दीपित विकिरण द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेशनल मेरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स किस राज्य में बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है गुजरात में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यंग यूरोप की स्थापना किसने की थी? यह स्थापना किए थे मेंजिन ने। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा देश यूनाइटेड किंगडम को पीछे छोड़ते हुए विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है? ये बनी है भारत ने। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस केंद्र शासित प्रदेश में भारत का पहला वर्चुअल स्कूल लॉन्च किया गया है? बताना है कि वर्चुअल स्कूल पहली बार किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया दिल्ली में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राखल लीला किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये लोक नृत्य है असम का। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने हाल ही में किस ग्रह की नई तस्वीर खींची है? तो ये तस्वीर खींची है बृहस्पति का। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हरमटन पवन किस मरुस्थल में चलती है? तो ये पवन जो है चलती है सहारा मरुस्थल में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बरसात के दिनों में भूमि फिसलदार हो जाती है। तो बताना है कि बरसात के दिनों में भूमि जो फिसलदार हो जाती है वो किसके कारण होती है? तो ये कारण है नील हरित शैवाल के कारण। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जल दूत ऐप किस मंत्रालय द्वारा विकसित किया गया है? ये विकसित किया गया है ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के अगले सोलहवें अटॉर्नी जनरल किसे नियुक्त किया गया है? तो ये सोलहवें जो अटॉर्नी जनरल बने हैं उनका नाम है आर वेंकट रमणी। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गंगा के निम्न में से कौन सी सहायक नदी दाएं तट पर आकर मिलती है? बताना है कि गंगा की कौन सी सहायक नदी है जो दाएं से गंगा में मिलती है। तो देख लेते हैं, ये गोमती जो बाएं से मिलती है, घग्गर भी बाएं से मिलती है, गंडक भी बाएं से मिलती है, यमुना जो है ये दाएं से मिलती है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक्वा रेजिया निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है? तो एक्वा रेजिया मिश्रण है एच सी एल और एच एन ओ थ्री का। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नेशनल कैडेट कोर का आदर्श वाक्य क्या है? बताना है कि नेशनल कैडेट कोर है उसका आदर्श वाक्य क्या होता है। तो इसका आदर्श वाक्य हो जाएगा एकता और अनुशासन। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फतेह सागर झील किस राज्य में? बताना है कि फतेह सागर झील जो है वो कहाँ स्थित है? ये स्थित है राजस्थान में। इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विचारकों में कौन से विचारक महिला समानता में विश्वास नहीं रखते थे? तो ये विश्वास नहीं रखते थे अरस्तु और हीगेल ने। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वृद्धि वलय किसकी क्रिया से बनता है? तो ये बनता है कैब्रियम की क्रिया से। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ट्रांजिस्टर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो ट्रांजिस्टर जो है ये द्वितीय पीढ़ी का कंप्यूटर है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि भूमि को छोड़कर अन्य संपत्ति पर संपदा शुल्क किस सूची के अंतर्गत आता है? यह आता है संघ सूची के अंतर्गत। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सरल आवर्त गति करते हुए कण की कुल ऊर्जा निर्भर करती है। इसकी इसके एक में दिया गया आयाम, दो में दिया गया आवर्तकाल तथा तीन में दिया गया विस्थापन पर इन कथनों में ये हो जाएगा इसका एक और दो सही है। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार मूल्य संवर्धित कर कब लागू हुआ था? तो ये लागू हुआ था 2005 में। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री हैं या थी? तो ये हो जाएगा रेणु देवी। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वन एक्स्ट्रा रेवोल्यूशन लिखे थे, तो ये लिखे थे मासानोबू फुकुओका ने। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक ने मराठा का प्रकाशन किस भाषा में किए थे? तो ये किए थे अंग्रेजी भाषा में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय महिला रेसलर कौन बनी है? तो ये पहली महिला जो बनी है इनका नाम है अंतिम पंघाल। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में जोकोबसन के अंग का क्या तात्पर्य है? ये तात्पर्य है अवशेषी अंग है यह, इसका आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुंबई हाई में ओएनजी के द्वारा तेल उत्पादन की शुरुआत पहली बार कब किया गया था? ये किया गया था 1974 में, इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजभाषा कृति पुरस्कार प्राप्त करने वाली विज्ञान पत्रिका विज्ञान प्रगति किस संस्थान द्वारा जारी की जाती है? ये जारी की जाती है सी एस आई आर द्वारा, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुगल बादशाह अकबर ने किसे जरी कलम की उपाधि दी थी? तो जरी कलम की उपाधि जो दिए थे ये दिए थे मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, म्यांमार की मुद्रा क्या है? बताना है कि म्यांमार की मुद्रा क्या है, तो ये मुद्रा है कयात, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी को भारत का पहला माइक्रो कैटेगरी ड्रोन सर्टिफिकेशन मिला है? तो ये मिला है, इसका आंसर जो हो जाएगा एस्टोरिया एरोस्पेस लिमिटेड को, इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का आइसमैन किसे कहा जाता है? बताना है कि भारत का आइसमैन किसे कहा जाता है। ये कहा जाता है चेवांग नोरफेल को, इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्लोरोफिल किस में पाया जाता है? बताना है कि क्लोरोफिल जो है वो किसमें पाया जाता है। ये पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट या ग्रेना में, इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में एक अकाल आयोग की स्थापना की गई थी, तो यह स्थापना किया गया था लॉर्ड लिटन द्वारा, इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वायरस को सहजीवी कहा जाता है क्योंकि, तो ये कहा जाता है ये संख्या में बढ़ सकते हैं, इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है? इसमें बताना है कि कौन सा प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है। तो बिक्री कर, जो कि पहला ही प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है, इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, बाकी प्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ी झील कौन सी है? बताना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है। ये झील है कैस्पियन सागर, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ये किया गया था महादेव गोविंद रानाडे के द्वारा, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चार रक्त समूह ए, बी और ए बी या और ओ होता है, जो जीन इन रक्त समूहों को अनुवांशिकता को नियंत्रित करते हैं, इन्हें आई ए, आई बी और आई ओ कहा जाता है। निम्न में से किस जीन संयोजक में रक्त समूह ए निर्मित होता है? ये निर्मित होता है आई ए, आई ए या आई ए आई में, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मेरी सीमा क्षेत्र में सौ करोड़ भी पूरी तरह से मेरी आज्ञा के अधीन नहीं है। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी यह शिकायत किससे कर रहा था? तो ये किए थे काजी मुगीसुद्दीन के द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है? बताना है कि कौन है जो इसमें अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है। तो ये उदाहरण हो जाएगा भूकंपीय तरंग में एस तरंग। इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इसरो किस वर्ष चंद्रयान थ्री लॉन्च करने की योजना बना रहा है? बताना है कि चंद्रयान तीन लॉन्च करने की योजना इसरो की कब तक है? तो ये योजना हो जाएगा इसका आंसर 2023 तक। इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रेडियो सक्रिय तत्व का अंतिम उत्पाद क्या होता है? बताना है कि रेडियो सक्रिय तत्व जो है उसका अंतिम उत्पाद क्या बनता है? तो ये बनता है पीबी। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वेदांग नहीं है? इसमें कौन सा बताना है कि वेदांग नहीं है। तो देख लेते हैं, शिक्षा वेदांग है, कल्प भी वेदांग है, निरुक्त वेदांग है, ये ज्ञान जो है ये वेदांग नहीं है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यकृत द्वारा बनाया पीत पित्ताशय में किसके द्वारा पहुंचता है? बताना है आपको कि यकृत द्वारा जो पीत बनता है वो पित्ताशय में किसके द्वारा पहुंचता है। तो देख लेते हैं इसमें किसके द्वारा पहुंचता है। तो दिया गया ही पेंटो गॉल डॉक्स जो कि गलत है, फिर हिम्पैटी प्रक्रिया डॉक्स ये भी गलत है, सिस्टक डॉक ये सही है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षा से संबंधित उपबंधों का वर्णन संविधान के किस भाग में है? तो ये संविधान के भाग पाँच में इसका वर्णन है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, रबड़ और सिनकोना किस प्रकार की वनस्पति है? बताना है आपको कि रबड़ और सिनकोना जो है वो किस प्रकार की वनस्पति है। तो ये वनस्पति है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आर्यों के मूल निवास के संबंध में किस विद्वान का मत था कि इनका मूल निवास तिब्बत था? बताना है कि आर्यों को किस विद्वान ने तिब्बत का निवासी माना है। ये माने हैं दयानंद सरस्वती ने। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, पेनार परियोजना किस नदी पर स्थित है? बताना है कि पेनार परियोजना जो है ये किस नदी पर स्थित है। तो ये स्थित है कृष्णा नदी पर। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या कैसे बढ़ाई जा सकती है? बताना है आपको भारत के सुप्रीम कोर्टों में न्यायाधीशों की संख्या कैसे बढ़ाई जा सकती है। तो ये हो जाएगा संसदीय कानून द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान सभा के मूल अधिकारों, अल्पसंख्यकों और जनजातीय तथा बहिष्कृत प्रभावी क्षेत्र के लिए परामर्शदाता सही समिति के अध्यक्ष थे। तो इसमें जो अध्यक्ष थे वो थे सरदार पटेल। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है जो मैथ्स का क्वेश्चन है, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। मैथ्स और रीजनिंग का हम Discussion नहीं कराते हैं। अगला है जो क्वेश्चन इक्यासी नंबर, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है जो कि इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, जिसका आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। फिर अगला देखते हैं चौरासी नंबर, इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अप्रैल थीसिस किसने तैयार किया था? बताना है आपको कि अप्रैल थीसिस जो है वो किसने तैयार किया था? तो ये तैयार किया था लेनिन ने। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में शहरी जनसंख्या कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो ये प्रतिशत है इकतीस पॉइंट दो परसेंट। इसका जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस धर्म का यह मत है कि मोक्ष इस जीवन में भी संभव है, इसे प्राप्त करने के लिए मृत्यु मृत्यु आवश्यक नहीं है? तो ये है बौद्ध धर्म का। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अष्ट प्रधान के बारे में निम्न में से क्या सत्य नहीं है? इसमें बताना है क्या सत्य नहीं है अष्ट प्रधान के बारे में। तो देख लेते हैं इसमें क्या सत्य नहीं है। तो यह आठ मंत्रियों का एक परिषद थी जो कि सही है। मंत्रियों को कोई विशेष अधिकार नहीं था जो कि गलत है, उस लोगों को विशेष अधिकार था। अगला दिया, मंत्रियों से परामर्श लेने के लिए शिवाजी बाध्य नहीं थे, जो कि ये सही है। मंत्रियों के पद अनुवांशिक थे, जो कि ये भी सही है। इसका जो आंसर हो जाएगा केवल दो गलत है। इसमें गलत ढूंढना है तो केवल दो गलत है, तो इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिमालय पर्वत के निर्माण से संबंधित भू सनती सिद्धांत किसने दिया था? तो ये सिद्धांत दिए थे कोबर ने। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण के जनक के रूप में जाना जाता है? तो ये जाना जाता है नवाब अब्दुल लतीफ़ खां के द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? इनका कार्यकाल जो होता है तीन वर्ष या सत्तर वर्ष होता है। इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग की क्रॉसिंग में कौन एक सदस्य नहीं था? तो इसमें एक सदस्य जो नहीं थे वो थे वेंस्टीटॉट। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद की औपचारिक स्थापना कब की गई थी? तो ये किया गया था इकतीस मई उन्नीस सौ बावन को। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस घाटी को देवताओं की घाटी कहा जाता है? बताना है आपको कि देवताओं की घाटी किसे कहा जाता है। तो ये कहा जाता है कुल्लू घाटी को। इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत में ब्रिटिश महिलाओं को समर्पित एक पेंटिंग इन मेमोरियम किसने बनाई थी? ये पेंटिंग बनाई थी जोसेफ नोएल पैटर्न ने। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु सरकार द्वारा केंद्र राज्य संबंधों में सुधार के लिए राम मन्नार समिति का गठन कब किया गया था? ये गठन किया गया था 1970 में। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कितने सेमी वार्षिक वर्षा या उससे कम वर्षा वाले क्षेत्र को मरुस्थल की श्रेणी में रखा जाता है? तो ये रखा जाता है 25 सेंटीमीटर। इसका जो आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मास्टर दा के नाम से प्रसिद्ध सूर्य सेन को फांसी कब दिया गया था? तो उन्हें फांसी दिया गया था 12 जनवरी 1934 को। इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध शासक अमोघ वर्ष द्वारा कविराज मार्ग की रचना किस भाषा में की गई थी? तो ये किया गया था कन्नड़ में। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मिट्टी और जल संरक्षण अनुसंधान केंद्र कहाँ अवस्थित है? तो ये अवस्थित है देहरादून में। अगर अभी तक आप चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।